हेलो दोस्तों मुश्कार अगर आप बनप्लश नॉड स्मार्टफॉन की यूजर्स है और नॉड की जो ऑक्सीजन ओएश 12 की फाइल है और आपका डेवाइस ऑक्सीजन ओएश 12 पर रंग कर रहा है इसकी ऑफीशियल ऑक्सीजन ओएश 12 की जो फाइल है उसमें से वूट जाते अपरा डेवाइस तो इसके लिए सिंपल से आपको गूगल प्लेश्टोर पर जाना है ओक्सीजन ओप्डेटर एप्लीकेशन डालूर करना है एप्लीकेशन ओपन करना है इस्टेवल फुल अपडेट आपको चूज कर लेना है इसके बाद देख पाएँगे आपका पर रन कर रहा है एडवांस मोड इनेबल करना है इसके बाद आपको आपको ऑप्सन दे देगा यहां से आपको इसे डालूर करने की पर्मिसन दे देनी है छे मिनट के अंदर यह फाइल डालूर हो जाएगी मेरी फाइल आपकी डालूर हो गई है अब आप इसे फाइल करें अपने पीसी से कनेक्ट कर देना है अपने पीसी पर आपको पेलों डम पड़र अप्लिकेशन डालूर कर लेना है इसके बाद इसम इस तरह से आपको एक्सिर्ट करा लेना है extract करा लेने पर यह यहाँ पर open हो जाएगा कुछ इस तरीके की form में आपको file manager में जाना है अपना device select करना है और यह जो file आपने ली है इसको यहाँ से copy करते हुए आपको desktop पर ही paste कर देना है अब यह file आपकी copy हो गई है इसके बाद इस file को आपको simple से कुछ इसी तरीके से extract कर लेना है extract हो जाने के बाद इसमें आपको एक file देखने को मिलेगी payload.win इस file को आपको simple से copy करना है उसके बाद आप payload dumper की extract की वही file के अंदर आएंगे input पर click करेंगे इसके बाद इसके अंदर इस file को आप paste कर देंगे back आना है आप payload dumper को आपको run करा देना है तो यह कुछ इस तरीके से run होना start हो जाएगा अब कुछ समय का इंतियार करना है file आपकी extract हो चुकी है payload output पर click करना है boot की जो file है उससे आप यहां से copy कर लेंगे कुछ इस तरीके से और इस में से यहां से यह move हो जाएगी अब आप boot file को use कर सकते हैं पर डिवाइस को root करने के लिए उम्मीद करता हूँ इस तरीके से आप लेटेस्ट जो भी oxygen का अपडेट आएगा उसकी आप boot file बनाना सीख गए होंगे यह यहां पर किसी भी डिवाइस की आप फाइल है boot file extract कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ यह जानतारी पसंद आज होगी इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना न भूले साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरू करने थेंक यू